यूपी चुनाव जितने करीब आते जा रहे हैं, उतने ही नए नए विवाद भी खड़े हो रहे हैं। पहले सपा के करीबियों पर छापेमारी का आरोप सत्तारूढ़ BJP पर लगा और इसके बाद Akhilesh Yadav ने ये कहकर हलचल मचा दी कि उनके फोन टैप हो रहे हैं और सीएम योगी खुद फोन रिकॉर्डिंग सुनते हैं। इस आरोप पर जहां योगी ने अपनी सफाई दी है तो वहीं कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi का साथ अखिलेश को मिला है। यूपी में 400 सीटें जीतकर सत्ता हासिल करने का दावा करने वाले Akhilesh Yadav पहले ही BJP के लिए बड़ी चुनौती बने हुए हैं। अब Akhilesh Yadav ने योगी सरकार पर उनके और सपा नेताओं के फोन टैप कराने के आरोप लगाकर BJP की घेराबंदी तेज कर दी है। Akhilesh Yadav ने रविवार को दावा किया कि उनका फोन टैप किया जा रहा है और इसमें मुख्यमंत्री Yogi Adityanath की सीधी संलिप्तता है। लखनऊ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए सपा प्रमुख ने कहा, सरकार हमारे पार्टी कार्यालय के सभी फोन टैप कर रही है, सभी समाजवादी नेताओं के फोन को भी टैप किया जा रहा है। मुख्यमंत्री खुद शाम को उन रिकॉर्डिंग्स को सुनते हैं। अगर आप हमसे संपर्क कर रहे हैं तो आप भी रडार पर हैं। पूर्व मुख्यमंत्री के Phone Tapping के इस आरोपों पर सीएम योगी ने भी पलटवार किया है और कहा कि उनकी तरफ से ये कृत्य किए जाते होंगे तो उन्हें यही लगता होगा। अब BJP सरकार के मुखिया चाहे टैपिंग के आरोपों से पल्ला झाड़ लें, लेकिन इस मुद्दे को विपक्ष आसानी से नहीं छोड़ेगा। तभी तो कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi का साथ Akhilesh Yadav को मिलता दिख रहा है। प्रियंका ने Phone Tapping के मुद्दे पर कहा कि सरकार को फोन सुनने के बजाय काम पर ध्यान देना चाहिए। रायबरेली दौरे पर Priyanka Gandhi ने कहा, सरकार का कर्तव्य क्या है? लोगों के लिए काम करना। वे इसके बजाय फोन टैप कर रहे हैं। अपना काम करने के बजाय आप विपक्ष के फोन सुन रहे हैं। अखिलेश के केस की डिटेल नहीं पता मुझे, लेकिन ये पता है कि जहां चुनाव होते हैं वहां केंद्र सरकार एजेंसियों के जरिए किसी न किसी को परेशान करती है, क्योंकि मेरे केस में भी इन लोगों ने किया है। तो यूपी चुनाव से पहले Phone Tapping का मुद्दा गहराता दिख रहा है। अब देखना होगा कि BJP अपने बचाव में और कौन से तर्क ढूंढ कर लाती है। DB Live ki report.